हेलो फ्रेंड्स, सुबह का खाना हो या रात का डिनर हो, सब्ज़ी तो हमें हमेशा बनाना ही पड़ता है और मसाला पीसना पड़े और वो भी इतनी गर्मी में तो बहुत ही मुसीबत हो जाती है। सभी मुसीबतों का हल मैं आज लेकर के आई हूँ। आज मैं एक ऐसा मसाला बताऊँगी जिसे आप बना करके रख लेंगे तो सारी मुसीबतें ख़त्म और जो भी सब्ज़ी आपको बनाना हो, आप सौ से ज़्यादा सब्ज़ी इन मसालों से बना सकते हैं। kiran ka zayka में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो वीडियो को पूरा देखें मसाला देखने के लिए। देखिए, मैं आज पाँच भरवा सब्जी बताऊंगी जी, इस मसाला से आप बना सकते हैं। थोड़ा सा दो चम्मच मसाला ले लें, थोड़ा सा धनिया की पत्ती डाल लें। अगर आप लहसुन प्याज खाते हो तो डालें, नहीं खाते हो तो ना डालें। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे पानी डाल करके घोल लेंगे। थोड़ा सा हल्दी भी डाल देंगे। देखिए, अब पानी डाल करके इसे घोल लेंगे। ना पीसने का झंझट, ना फ्राई करने का झंझट। मसाला पीसो, भूनो, कोई झंझट नहीं। और इसे अच्छी तरह से इस तरह से मिला लेंगे। अगर आपके पास नारियल का चूड़ा हो तो थोड़ा सा ऊपर से डाल दें, ना हो तो ना डालें। मैं थोड़ा सा इसमें डाल देती हूँ। इस मसाला एकदम एकदम ठीक बनेगा। आप कोई भी भरवा सब्जी हो या झोल वाला सब्जी, ग्रेवी वाला हो, बना सकते हैं। और थोड़ा सा इसे टेस्टी बनाने के लिए थोड़ा सा नींबू आप अगर पसंद करते हो तो थोड़ा सा इसमें नींबू निचोड़ दें। और ये हमारा मसाला रेडी हो गया है। तो अब चलिए मैं भर के दिखाती हूँ जो क्या-क्या सब्जी मैं पांच तरह का बताऊंगी आप लोगों को। आप सौ से ज़्यादा सब्जी इससे बना सकते हैं। तो देखिए, पहले परवल को भर, परवा, परवल भरवा खाने का मन हो तो आप इस तरह से परवल भर के बना लें। बैगन का भरवा खाने का मन हो तो देखिए बैगन को भी इस तरह से हम भर के बना सकते हैं इस मसालों से। इस कैप्सिकम भरवा भी बना सकते हैं। और इसके अलावा एक बहुत ही अच्छी चीज़ मैं बताऊंगी जो टमाटर भरवा। टमाटर भरवा जो है बहुत टेस्टी बनता है इन मसालों के संग। तो एक बार आप ज़रूर बना करके खाइएगा। देखिए इस तरह से टमाटर को कट करके खोल लें और टमाटर में स्टफ़ कर दें मसाला को। और थोड़ा सा मसाला लें, पानी मिला लें, कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। और उसमें चार पांच मिर्ची मिला दें और थोड़ा सा नींबू निचोड़ दें और इसे मिर्ची मसाला भी बना सकते हैं। काफ़ी टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। इन मसालों के संग आप भरवा सब्जी बनाइए, ग्रेवी वाला बनाइए, फटाफट बन भी जाता है और खाने में भी टेस्टी लगता है। तो इन्हीं मसालों की रेसिपी आज मैं आपसे शेयर करूंगी। देखिए कम कम तेल में भी फ्राई कर सकते हैं आप इसे, ज़्यादा तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, माइक्रोवेव में रोस्ट कर सकते हैं आप। तो ये देखिए हमारा भरवा सब्जी बन करके रेडी है। कितना अच्छा बना है। आप बना करके इसे स्टोर भी कर सकते हैं। मिर्ची बना करके आप स्टोर करके रख लीजिए, पूरी पराठा रोटी के संग आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए मैं पांच तरह का भरवा सब्जी बनाई। इसके अलावा आप करेला, भिंडी कुछ भी बना सकते हैं। तो चलिए ये कौन सा मसाला मैजिक है देखते हैं। इसके लिए मैंने दो चम्मच धनिया लिया है। एक चम्मच लेंगे जीरा, एक ही स्पून से हम सभी को मेजर करेंगे। और आधा चम्मच लेंगे हम इसमें अजवाइन और इसे पाँच छः ले लेंगे लाल मिर्च। और इसको थोड़ा सा हम पहले रोस्ट कर लेंगे। देखिए इस तरह से थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है और आँच को हमेशा धीमा रखना है। और आधा चम्मच लेंगे इसमें हम सौंफ। डाल करके मसाला को धीमे फ्लेम पर अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। जलाना नहीं है, फ्लेम को एकदम ही धीमा रखना है, इससे मसाला का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। थोड़ा सा मसाला भुना गया तब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल है ये, और इसी चम्मच से हम एक चम्मच डाल देंगे इसमें खरबूजे का बीज या चाल मगज़ जो भी आप कहते हो। डाल करके जब तक तिल चटकने न लगे तब तक इसे हमें रोस्ट करना है, वो भी लो फ्लेम पर। तो ये देखिए तिल चटक रहा है, यानी मसाला हमारा अच्छी तरह से भुना गया है। तो लो फ्लेम पर इसे हमें भुनना है फ्रेंड्स। देखिए थोड़ा सा इसे और भून लेते हैं, कलर थोड़ा ही सा चेंज होना है, इसे डार्क नहीं करना है। तो ये मसाला हमारा भुना गया है, तब इसे एक प्लेट में ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे और फिर आगे की प्रोसेस करते हैं। इस पैन को फिर से गैस पर रख देंगे और इसमें हम डाल देंगे कुकिंग ऑयल। आप जो कुकिंग ऑयल खाते हो वो डाल दें। मैंने एक चम्मच बड़े चम्मच से डालेंगे, मेजर नहीं किया है हमने, एक चम्मच डाल देना है। और दो चम्मच डाल देंगे इसमें हम मूंगफली। ये रोस्टेड मूंगफली है, आप कच्चे मूंगफली को भी यूज कर सकते हैं। कच्चा मूंगफली अच्छी तरह से थोड़ा सा भून लें, इसे हमें ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये रोस्टेड मूंगफली है। और दो चम्मच हम डाल देंगे इसमें नारियल का चूरा। आप घर पर भी बना सकते हैं, सूखी नारियल ग्रेट करके भी डाल सकते हैं और छोटे-छोटे पीसेस में कट करके भी डाल सकते हैं। ये नारियल चूरा आसानी से ग्रोसरी शॉप पर अवेलेबल रहता है, तो आपको मिल जाएगा। डाल करके थोड़ा सा इसे मिला कर भून लेते हैं और इसके बाद इसमें डाल देंगे ढेर सारी कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता से इसका फ्लेवर इस मसाला का बहुत ही अच्छा आता है, तो कड़ी पत्ता इसमें जाएगा और इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पर हम भून लेंगे। देखिए हमारा सभी मसाला भुना गया है और सब ठंडा भी हो चुका है। तो इसे हम मिक्सी के जार में डाल करके इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। दरदरा पीसना है फ्रेंड्स, इसे बारीक नहीं पीसना है, दरदरा पीस लिया है हमने। देखिए इस तरह से पीस लेना है। तब इसमें डाल देंगे दो चम्मच मिर्ची पाउडर। ये काश्मीरी लाल मिर्च है तो तीखा नहीं होता है, तो दो चम्मच डाल देंगे। और इसमें दो चम्मच हम हल्दी डालेंगे।
और एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक ज़्यादा नहीं डालना है, नमक थोड़ा कम डालना है, क्योंकि जब हम सब्ज़ी बनाएँगे तब उसमें और नमक हम ऐड कर सकते हैं। तो दो एक चम्मच भर के हमने इसमें नमक डाल दिया है और इसे फिर से हम पीस लेंगे। तो ये देखिए पिसा गया है। तो इसे प्लेट में हम पहले निकाल लेते हैं अच्छी तरह से। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है मसाला का, देख रहे हैं। तो इसे हम अब साइड में रख देंगे और इसी जार में हम हमारा वो बादाम, नारियल और कड़ी पत्ता जो हमने भून करके रखा हुआ है वो भी ठंडा हो चुका है। ध्यान रहे मसाला हमारा ठंडा हो तभी हम ग्राइंड करें, नहीं तो पानी ज़रा सा भी नहीं रहना चाहिए और गर्म भी नहीं रहना चाहिए मसाला। अब इसे इसी जार में डाल करके और इसमें इसको भी हम पीसेंगे। इसमें एक चम्मच हम डाल देंगे चाट मसाला, और नहीं तो चाट मसाला की जगह हम अमचूर पाउडर का भी यूज़ करेंगे। तो डाल दिया है और इसे फिर हम पीस लेंगे। दरदरा ही पीसना है, फाइन नहीं पीसना है। देखिए पिसा गया है। तो इसी मसाला में हम इसे निकाल लेंगे। पानी का यूज़ नहीं करना है, मसाला एकदम ड्राई पीसना है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएँगे। देखिए सभी मसाला को निकाल करके हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। दोनों मसाला को मिला लेना है। देखिए चम्मच से या हाथ से जैसे भी आप मिलाना चाहें, इसे अच्छी तरह से जितना ये मसाला मिला लेंगे ना, देखिए कलर इसका उतना अच्छा निखर करके आएगा। तो ये मसाला हमारा बन करके रेडी है। आप जब भी इच्छा हो कोई भी भरवा सब्जी, झोल वाला सब्जी, ग्रेवी वाला सब्जी आराम से बना सकते हैं। इसे हम एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। कंटेनर एकदम साफ़ सुथरा होना चाहिए, पानी नहीं रहना चाहिए। अच्छी तरह से वॉश कर लें और इसे में मसाला को स्टोर करें। फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये दो महीना तक आराम से बाहर में रख सकते हैं, क्योंकि मैं इसमें लहसुन प्याज का यूज़ नहीं किया है। बहुत सारे लोग नहीं खाते हैं, इसलिए मैंने उसका यूज़ नहीं किया। तो ये हमारा Magic Masala बन करके रेडी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।